नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Vedic Upchar द्वारा प्रेजेंट स्वास्थ्य संजीवनी में। आपके साथ मैं हूं भावना प्रसाद। दर्शकों, Ayurveda और योग पर आधारित इस कार्यक्रम में बात की जाती है आपके स्वास्थ्य को लेकर। कोशिश की जाती है कि प्राकृतिक उपचार के माध्यम से आपको लाभ दिया जा सके। कोशिश यही रहती है कि आप घर बैठे भी कुछ क्रियाओं के माध्यम से, योग के माध्यम से प्रकृति के करीब जाके लाभ पा सकें। और इसमें हम अधिक जानकारी प्राप्त करते हैं योग एवं प्राकृतिक चिकित्सक Anil Bansal जी से। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और उनका स्वागत करते हैं। बंसल जी, स्वागत है आपका।
हाँ, नमस्कार जी, नमस्कार।
बंसल जी, आज टेक्नोलॉजी के विकास ने और औद्योगिकरण इतना ज़्यादा हो गया है कि व्यक्ति ने अपने आप पर ध्यान देना ही छोड़ दिया है, जिस वजह से रोग जो है लगातार बढ़ रहे हैं।
देखो, अब कई बार क्या होता है, आदमी सोच ही नहीं पाता। एक तो वक्त की बहुत ज़्यादा कमी होती है, आदमी का टाइम मिलता ही नहीं है, ना खाना खाने का रहता है ना और कुछ, मतलब भाग दौड़ की ज़िंदगी इतनी हो गई है, तो इसलिए कई बार क्या होता है, रोग फिर ग्रस्त हो जाता है आदमी। तो जो अब ज़्यादातर जो रोग फैला हुआ है वो थाइरोइड का रोग ज़्यादा हो गया है, और लेडीज़ों में तो खासकर ज़्यादा। एक तो जो चिंता करती हैं तो चिंता के कारण भी थाइरोइड का रोग बढ़ जाता है। और कई बार क्या होता है, जो यूरिया खाद हो रही है और ये दू-, दूसरे जो है उसके कारण भी थाइरोइड का रोग बढ़ जाता है। क्या होता है, ये ग्लैंड धीरे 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 काम करना बंद कर देता है, लोगों में धीरे धीरे थाइरोइड का रोग बढ़ता जाता है। तो थाइरोइड में क्या होता है, एक तो वेट बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाता है और शरीर लटकने लग जाता है, मतलब एक खाल के दूसरे खाल हो जाते हैं, यानी शरीर से जो हमारी ये स्किन है ये छो-, छोड़ देती है। तो मैं दिखा भी देता हूँ, दे, दे, देखो ये अभी क्या हो गया, अब ये थाइरोइड के रोग में ये, ये स्थिति आ जाती है, पूरी खाल लटकने लग जाती है, मतलब आपका अपने शरीर पर कंट्रोल ही नहीं रहता, फिर मतलब खाल बिल्कुल लटकने लग जाती है। तो इसमें आप क्या करें, फिर वेट बढ़ने लग जाता है, वेट इतना बढ़ जाता है कि पूछो मत, आदमी को जीना चढ़ते उतरते भी सांस चढ़ने लग जाता है, हाँफने लग जाता है, मतलब हालत फिर बुरी हो जाती है। तो आदमी के कहीं भी जाएगा फिर एकदम बैठ जाएगा, उन आराम सा महसूस करने लगेगा, फिर चलते फिरते तो पेट भी इतना मोट मोटा पेट फूलने लग जाता है। दवाई भी खा रहा हो, ये भी नहीं है कि दवाई नहीं खा रहा, लेकिन वो दवाइयों के जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ते हैं, तो जिससे वेट बहुत तेज़ी से बढ़ता रहता है, लेडीज़ों का भी और जेंट्स का भी, दोनों का ही मतलब बढ़ने लग जाता है। जिनको भी थाइरोइड के रोग हो जाए, वो कई बार पच्चीस एम जी खा रहा, कोई साढ़े बारह एम जी खा रहा, कोई पचास एम जी खाता है, कोई पिचहत्तर, कोई सौ, फिर कोई पच्चीस, एक सौ पच्चीस या डेढ़ सौ तक। लेकिन क्या होता है, कुछ देर तक तो उनको आराम रहता है, लेकिन वो बीमारी के जो साइड इफ़ेक्ट है वो तेज़ी से बढ़ते जाते हैं। एक तो वेट बढ़ने लग जाता है, सूजन आने लग जाती है, पूरे शरीर पर सूजन सी बनी रहेगी, मतलब सुबह सुबह उठेगा और कोई भी चीज़ उसको हजम नहीं होगी। कोई भी अगर वो दवाई भी दूसरी खाता है किसी बीमारी की, तो जैसे आम आदमी को दस दिन में आराम होगा तो उसको बीस दिन में होगा, मतलब क्योंकि ये ग्लैंड एक्टिव नहीं होता। इसका जो योग प्राकृतिक चिकित्सा और Ayurveda में बहुत ही अच्छा मतलब वो है। अगर आप Ayurveda की अच्छी तरह सलाह लोगे तो थाइरोइड में जो इंग्लिश दवाई आप खा रहे हो साथ में अगर आयुर्वेदिक भी करोगे तो आपको बहुत अच्छा बेनिफिट मिलेगा। किसी भी आयुर्वेदिक डॉक्टर से आप सलाह लेकर आयुर्वेदिक कोर्स करें। और योग और प्राकृतिक चिकित्सा में जो मैं उपाय बता रहा हूँ, अगर आप ये करेंगे तो आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। एक तो जिनका वेट बढ़ता जा रहा है, थाइरोइड का रोग है, एक तो धनिया, साबुत धनिया रात को दो चम्मच भिगोएं, सुबह उसे उबाल के पिएं दोनों टाइम में, तो ये थाइरोइड ग्लैंड को एक्टिव करने में बहुत अच्छी मदद करेगा। दिन में दो या तीन बार नमक और फिटकरी, नमक लें और फिटकरी लें, इसके गिरारे करें। और आपका वेट बढ़ता जा रहा है, जो थाइरोइड की गोली आप खा रहे हो इंग्लिश, उसके कारण आपके जो साइड इफ़ेक्ट आ रहे हैं और वेट आपका रुक ही नहीं रहा बढ़ने से, आप पानी भी पी रहे हो तब भी वेट बढ़ रहा है, तो ये सफ़ेद पेठे का आप जूस पिए, ये जूसर से ही निकलेगा। सफ़ेद पेठा कैसा होता है मैं दिखा भी देता हूँ दोस्तों, आप देख लें। ये सफ़ेद पेठा होता है, इसकी फाड़ काट लें और ये सफ़ेद अंदर से सफ़ेद होता है, जिसकी मिठाइयाँ बनती है। जो आम घरों में बनता है दोस्तों सब्जी वाला होता है वो नहीं है, इसे सफ़ेद पेठा बाहर से ही हरा होता है और ये इस तरह का होता है, कहीं छोटा बड़ा अलग होता है, ये अंदर से सफ़ेद होता है, बिल्कुल सफ़ेद देख लो वाइट होता है, तो इसलिए इसको सफ़ेद पेठा कह देते हैं क्योंकि अंदर से ही वाइट है, देख लो आप। तो इसकी अपना सुबह शाम दोनों टाइम। और इसमें आप जिनको थाइरोइड का रोग है वो हरा धनिया, हरा धनिया भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा हरा धनिया डाल लें और आमा हल्दी, आमा हल्दी भी डाल लें क्योंकि खून को भी साफ करेगी। आमा हल्दी कैसी होती है मैं दिखा देता हूँ, एक बार ज़रा दिखाने की कोशिश करता हूँ। आमा हल्दी, ये हल्दी होती है, पीली पीली सी हल्दी होती है। तो ये इसका आप जूस निकालें, ये जूस मैं दिखा रहा हूँ, जूस निकालें पहले सफ़ेद पेठे का, ये कैसे निकलता है, जूसर से ही निकलेगा। मैं जूसर से एक बार एक गिलास जूस निकाल कर आपको दिखाता हूँ, ये आप पियेंगे तो बहुत ही अच्छा आराम मिलेगा आपको। तो सफ़ेद पेठे का पूरा जूस निकालता हुआ मैं दिखाता हूँ आपको, ये देख ले एक गिलास जूस कैसे निकलेगा, आप देखें ज़रा ध्यान से देखते रहे इसे, इसे देखें ज़रा ध्यान से देखते रहे। ये पूरा एक गिलास जूस निकल जाता है। दो या तीन फाड़ ले ले अपना काट के, फिर इसको अपने थैली में रख कर फ्रिज में रख दे और फिर अगले दिन यूज़ करें। ये दस बारह दिन चल जाएगा आपका। तो इसको देखो ये जूस निकलने लग गया, कोई मिक्सी विक्सी से नहीं निकलेगा दोस्तों, कहीं आप मिक्सी विक्सी और चक्करों में पड़ जाओ तो उससे टाइम भी वेस्ट होगा और बर्बाद भी हो जाएगा। सिर्फ जूसर ले आए और जूसर से फटाफट फटाफट आपका जूस निकलता चला जाएगा। तो ये अपने देख ले, अपने ये एक गिलास जूस निकाल ले, ये गिलास जैसे आप दे रहे हो देखो कितना फटाफट निकल रहा है। अपने फाड़ ली और काट कर इसमें डाल दिया अपने जूसर से।
ये एकदम जूस निकल गया, देखो हरा हरा। और ये ताज़ी ही पी ले, मतलब इसको देर तक ना रखें, कहीं आप रख लो तो ये एक गिलास सुबह पी लो, एक गिलास शाम को पी लो, ये इतना, इसको ज़्यादा भी पी सकते हो ना, तो इतना एक गिलास बहुत होता है। तो और इसी में हम हल्दी डाल लें और अच्छा आपको लाभ मिलेगा। जिनको दर्द रहता है, खून साफ नहीं होता, तो उसमें और अच्छा लाभ मिलेगा। तो ये आप पिए, इससे आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। और साथ में आभा मंडल की क्रिया, क्योंकि विशुद्धि चक्कर हमारा ख़राब हो जाता है, तो आपने आभा मंडल की क्रिया करनी है। ये कैसे करनी है मैं दिखा भी देता हूँ। तो ये सात चक्कर होते हैं हमारे, तो क्योंकि हमने तो अपने देखो चक्करों को खोलना है। जो थायराइड ग्लैंड होता है, ये विशुद्धि चक्कर यानी गले में जो चक्कर होता है उसके डिस्टर्बेंस के कारण ये बीमारी आती है, तो जिससे हमारा शरीर बेडोल होने लग जाता है।
जी
तो सात बार ये क्रिया करें, आपको बेनिफिट अच्छा लगेगा।
बिल्कुल दर्शकों, इस कार्यक्रम में हम बात करते हैं आपके संपूर्ण स्वास्थ्य को लेकर, किस तरीके से आप शारीरिक, मानसिक और आर्थिक तौर पर फिट रह सकते हैं। ये सभी बातें इस कार्यक्रम के दौरान आपको बताई जाती हैं। अगर फिर भी मन में कोई डाउट रहता है, किसी चीज़ को आप जानना चाहते हैं, तो नंबर आपकी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं। इसी बीच बंसल जी, अगले कॉलर जो हैं वो जुड़ चुके हैं हमारे साथ। नमस्कार।
नमस्कार मैम।
हेलो, हाँ जी नमस्कार जी, बताएं बताएं जी।
हेलो। नम, नमस्कार डॉक्टर सर।
हाँ नमस्कार जी, नमस्कार।
सर हम कानपुर से बोल रहे हैं।
हाँ बताएं,
अ, सर हमारा अ, दोनों घुटनों में बहुत दर्द होता है।
कब से हो रहा है दर्द ये?
अ, ये पाँच चार पाँच साल हो गया सर।
तो दवाई खा रहे हो अंग्रेजी?
दवाई खाते हैं सर, अंग्रेजी दवाई खाते हैं, लेकिन कोनो आराम नहीं होता है सर।
कितनी देर आराम रहता है दवाई खाने से?
यही दिन में हम जैसे खाते तो एक दो घंटा आराम होता है, फिर वैसे ही चालू हो जाता है फिर सर।
हाँ तो दवाई खाते कई साल हो गए ना, इसलिए पेशाब तो बार बार नहीं आता रात को आपको? पर पेशाब आता है रात को बार बार?
हाँ जी।
कितनी बार पेशाब करने जाते हो?
हाँ हाँ सर, रात में भी दो तीन बार आ जाता है सर।
आ जाता है ना। देखो अब यही है, तो इसमें देखो आयुर्वेदिक कोर्स करोगे, अच्छे आयुर्वेदिक डॉक्टर से सलाह लेकर करोगे तो देखो बेनिफिट अच्छा मिलेगा, जो साइड इफेक्ट नहीं हो पाएंगे, मैं तो यही कहता हूँ। और गर्म पानी में नमक फिटकरी डालकर आप सिकाई करो, जो मैं दिखा भी देता हूँ। नमक पानी में, गर्म पानी में नमक और फिटकरी डालकर पैरों की सिकाई करें, घुटनों पर भी टॉवल रखें, तो इससे आराम मिलेगा। तीन मिनट गर्म में, एक मिनट आप ठंडे में करें, तो ये भी घुटनों के दर्द को दूर करने में बहुत अच्छी मदद करेगा। साथ में आयुर्वेदिक कोर्स करो, मैं तो यही कहूँगा, क्योंकि जो घुटनों में दर्द होता है, पेन किलर आप खा रहे हो, उससे दो तीन घंटे आराम रहता है, तो उससे अच्छा था आयुर्वेदिक कोर्स आप करेंगे नसों का खोलने का, तो बहुत बेनिफिट मिलेगा। और आप स्टीम लें, घुटनों पर स्टीम लें, मैं दिखा देता हूँ। स्टीम लें, जैसे गर्दन में दर्द होता है गर्दन में भी, और घुटनों में होता है घुटनों में भी। ये पूरा स्टीम, ये कुकर पे ही अपना पाइप लगा लें, जो गैस का पाइप होता है ये कुकर पे ही लगा लें। कुकर में अपना थोड़ी सी लहसुन डाल लें, अजवाइन डाल लें या अदरक डाल लें, पोटली में डाल कर कुकर को पौना भर दें, मतलब चौथाई भाग तक भर दें, तो इससे आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। ये धीरे धीरे स्टीम बनने लगेगी, तो आप ये लेंगे तो इससे आपको बेनिफिट मिलेगा। और रात को दूध में हल्दी, चौथाई चम्मच हल्दी लें, और थोड़ा सा लहसुन ले, दस बारह कली लहसुन की एक छोरा और पाँच सात मुनक्का डालकर दूध को उबाल कर आप ये पियेंगे तो और भी अच्छा बेनिफिट आपको मिलेगा।
जी बंसल जी, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो घुटनों के दर्द की वजह से परेशान रहते हैं, जॉइंट पेन की वजह से परेशान रहते हैं, आर ए फैक्टर पॉजिटिव हो जाता है, आर्थराइटिस, इस तरह की समस्याएं जो हैं आजकल युवाओं में भी देखने को मिल रही है। बुजुर्ग तो पहले इस तरह की समस्याओं से परेशान थे ही।
देखो ये नसों की रुकावट होती है। एक्चुअल में क्या होता है, नसों में रुकावट आ जाती है, आदमी समझ ही नहीं पाता। तो मैं दिखा देता हूँ, देखो वेरिकोज वेन्स या नसों में ये रुकावट के कारण ही घुटनों में जो साइनल फ्लूइड कम होने लग जाता है, दर्द बढ़ने लग जाता है। पेन किलर तो क्या है, फौरी तौर पर आराम करेगी, लंबे टाइम टाइम तक आराम नहीं करेगी। ये मैं वेरिकोज वेन्स दिखा देता हूँ। देखो अलग अलग पैर हैं, अलग अलग कैसे कैसे बीमारी आती है, मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ आपको। ये देखो, ये पहले इस पैर को देखो, ज़रा ध्यान से देखो, मैं ये दुनिया को दिखाना चाहता हूँ। ये पैर देखें एक बार, पहले आप अच्छी तरह ये पैर देखें। ये अभी बीमारी स्टार्ट हुई है, मतलब ज़्यादा लंबी बीमारी नहीं हुई है, लेकिन इस लेडीज से ना खड़ा हुआ जाता ना बैठा जाता, हालत बुरी हो गई क्योंकि वेरिकोज वेन्स की यानी पैरों में जो नसों की कमजोरी थी वो आ गई है। अब उनके घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, पैरों में सूजन सी आ गई है। तो ये क्या होता है, देखो अब ये देखो, ये नीली नसें देखो आप, ये देखो ये नीली नस पड़ रही है, देख लो आप, ये नस पड़ने के कारण काम खराब हो रहा है, तो इसके कारण फिर धीरे धीरे दर्द ज़्यादा बढ़ जाता है।
जी।
ये फिर देखो ये अब ये फिर ज़्यादा बीमारी बढ़ जाए जब ये हालत हो जाती है, और ज़्यादा फिर कालापन पड़ जाता है, फिर नसों में खून आना बंद हो जाता है, नसें नीली नीली काली काली होने लग जाती हैं। तो देखो ये पैरों में फिर ये देखो ये पूरा बिल्कुल पैर खराब हो जाता है। अब खून ही संचार नहीं आएगा तो पैर का पैर काला पड़ जाएगा। भाई ये सीधा सिंपल सा मेथड है। तो आपने सिर्फ अपनी नसों को खोलना है। देखो ये देखो वेरिकोज वेन्स होगी, नसें रुकी गई हैं, तो ये इसको आप इसका लग के इलाज करो।
जी बिल्कुल दर्शकों, लग के इलाज जब आप करते हैं तो जो स्थितियां होती हैं उनको कंट्रोल आप कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं। रोग अगर गंभीर हो गया है, उसे कंट्रोल करना चाहते हैं, उसमें लाभ पाना चाहते हैं तो इन नंबर्स पर आप फ़ोन करके सलाह ले सकते हैं। फिलहाल बंसल जी कॉलर जो हैं वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जी स्वागत है आपका, नमस्कार।
राधे राधे मैडम जी।
हाँ नमस्कार जी, बताएं।
जी राधे राधे।
नमस्ते सर।
हाँ नमस्कार जी, बताएं।
हाँ हाँ, डॉक्टर साहब मैं मथुरा से बात कर रही हूँ।
हाँ जी बताएं बस।
मैं मेरे पड़ोसी हैं ना वो आपसे दवाई ले रहे हैं एक। मेरे हस्बैंड को बहुत गैस बनती है सर।
किस चीज़ की? वो किस चीज़ की ले रहे हैं पड़ोसी, किस चीज़ की दवाई ले रहे हैं?
वो जोड़ों के दर्द की रहना है।
अच्छा, तो उनको आराम पड़ा या नहीं पड़ा ये बताओ पहले तो।
हाँ थोड़ा बहुत तो बताते हैं लेकिन डॉक्टर साहब आप मेरे हस्बैंड क्या हो जाए ठीक तो मैं तब जानूँ।
हाँ नहीं वो तो बात ठीक है। <laughs> तो क्या रहा हस्बैंड के, के कितनी उम्र है?
उन्हें उनकी पचास साल हो रही है सर।
पचास साल होगी। क्या मतलब गैस बनती है, क्या होता है उनको?
गैस बहुत हाँ गैस बहुत बनती है उनके।
सिर में दर्द रहता है?
सिर में दर्द रहता है, चक्कर आते हैं, बहुत परेशान हो जाती हूँ मैं तो।
अच्छा, चक्कर आते हैं तो देखो इसका लग के इलाज करो।
हाँ जी।
मैं तो यही करूँगा, जो गैस की बीमारी है इसको हल्के में ना लेना चाहिए, धीरे धीरे फिर बीमारी बढ़ जाएगी, तो जब चक्कर आने लग जाएंगे तो यही समस्या हो जाती है। फिर धीरे धीरे गैस की बीमारी को कभी भी हल्के में नहीं लेना चाहिए। तो इसका लग के प्रॉपर एक तो पेट पे ये गर्म ठंडी पट्टी बंधवाओ इनको। खाना खाने के बाद एक चम्मच अजवाइन और एक चम्मच जीरा डाल कर पानी को उबाल कर इनको सुबह और शाम दोनों टाइम दो खाना खाने के बाद। फिर पेट पर ये गर्म और ठंडी पट्टी बांध देंगे तो बहुत ही अच्छा बेनिफिट मिलेगा। तो एक गर्म पट्टी लें, एक ठंडी पट्टी लें, मैं दिखा देता हूँ। ये आपने पट्टी बांधनी है, ये पानी में डबो लें, डिप कर लें अच्छी तरह। तो, तो ये क-, देखो आराम से देख लो, ये पानी में डिप करके, तो ये पानी में डिप, डिप कर लिया आपने अच्छी तरह, नॉर्मल पानी में ही डिप करें इसे, फिर निचोड़ दें अच्छी तरह। ये देख लो, ये अच्छी तरह निचोड़ दें इसको। ये तो अपना ऑफिस में भी मतलब बांध कर जा सकते हैं, कोई ऐसी परेशानी नहीं। इसको पेट पर अच्छी तरह बांधें, ऊपर से गर्म कोई कपड़ा ये हमारे यहाँ से ही मंगा सकते हैं ना, तो घर में भी आप बना सकते हैं। ये हमारी मेडिकेटेड होती है, मतलब बहुत ही अच्छी होती है। तो ये, क्योंकि एक साइज़ के अनुसार बनाई जाती है, तो छोटा हो चाहे मोटा हो, कैसा भी आदमी बांध सकता है, कितना भी पेट बढ़ा हुआ हो वो इसको, ये पेट मोटापे को दूर करने में मदद करती है, उसको घटाती है। गैस में तो ये बहुत ही अच्छा बेनिफिट मिलती है, पेट की गर्मी को निकालने में ये मदद करती है। तो ये देख लो अच्छी तरह, ऊपर से जो गर्म कपड़ा होता है यानी शॉल मुफलर टाइप में, ये बांध दें। ये देखो, ये गैस के लिए बहुत ही, मैं बहुत ही बेनिफिट का काम है गैस के लिए। और मैं कह रहा हूँ साथ में आयुर्वेदिक कोर्स ज़रूर करें, जिनको भी गैस बनती हो। बीमारी को कभी भी हल्के में ना लें, यानी शत्रु को कभी भी कमज़ोर ना समझें, कब वो कितना तेज़ आक्रमण कर देगा आपको पता ही नहीं चलेगा। तो इसलिए कहता हूँ मैं, बीमारी को शत्रु के समान समझना चाहिए, उस पर तुरंत ही एक्शन लेना चाहिए। अगर देर कर दोगे, देख लो ये, और ऊपर से आप अपने, अपने कपड़े पहन लो, अपने कपड़े पहन के अपना घूमते रहो। इसको खाना खाने के बाद आप ज़रूर बांधें और आधा घंटे कमरे में ही टहलें, तेज़ कदमों से आप टहलेंगे तो बहुत ही आपको बेनिफिट मिलेगा। ये देखो, ये अपना कपड़े बा-, पहने पहने अपना फिर ऊपर से अपना, अपना कपड़े पहन लें और घर में घूम सकते हैं आराम से। ये जैसे ठंड में ही बांध लेंगे तो कोई नुकसान नहीं करेगा, आपको फ़ायदा ही देगा, क्योंकि दो ही मिनट में गर्म हो जाती है अंदर, क्योंकि पेट में गर्मी बहुत ज़्यादा होती है तो ये पूरी गर्मी को खींच लेती है। ऊपर से भी गर्म कपड़ा होता है तो इसलिए ये पेट की गर्मी को खींचने में मदद करती है। जिनको पेट में दर्द होना हो तो आप तुरंत बांधेंगे तो बहुत अच्छा तुरंत आराम पड़ेगा आपको।
और पेट मोटापे को तो ये दूर करने में मदद करती ही करती है, कई चीज़ों में बहुत अच्छा आराम। तो अपना ऊपर से कपड़े पहन ले, लो अपना घूमते रहें, कोई परेशानी नहीं। इसी में फिर पवन मुक्त आसन करें। ये मैं पवन मुक्त आसन भी दिखा देता हूँ और भुजंग आसन भी दिखाता हूँ, दोनों आसन दिखाता हूँ। पवन मुक्त आसन करें, जिनको भी गैस बनती है वो पवन मुक्त आसन करें। तो ये देख ले, ये पवन मुक्त आसन है, आराम से करें पूरा तीन बार सुबह तीन बार शाम को, या किसी टाइम भी आप कर सकते हैं। वैसे तो सुबह सुबह करेंगे आराम रहेगा। और ये देख लें, इसी में फिर मंडूक आसन भी करें, मंडूक आसन भी मैं दिखा देता हूँ सबको। तो ये जिनको गैस ज़्यादा बनती है उनके लिए बहुत ही अच्छा ये भुजंगासन है, ये भुजंगासन करें, इसको कम से कम तीन और तीन छः बार करें। सर्पासन करें, भुजंगासन करें, तो ये बहुत ही अच्छा आसान आसन है। जिनको गैस बनती है, गैस के लिए बहुत ही अच्छे आसन है ये। तो पेट के लिए बहुत मतलब बढ़िया बेनिफिट है। किसी भी अच्छे योगाचार्य से सीख कर आप अच्छी उनकी देख रेख में करेंगे तो और ज़्यादा आपको लाभ मिलेगा। तो ये कर लें एक बार अच्छी तरह, किसी भी अच्छे योगाचार्य सीख लें। इसी में फिर मंडूक आसन कर लें। जिनको गैस बनती है, देखो पेट पर लगे और पूरा लंबा गहरा सांस भरे और फिर धीरे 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 नीचे झुकने की कोशिश करें। इससे पेट की गैस आपकी निकलने में ये मदद करता है। जिनको पेट की गैस बनती है उनके लिए बहुत ही ये बेनिफिट वाले आसन है। किसी भी अच्छे योगाचार्य से एक बार सीख कर करेंगे तो आपको अच्छा लाभ मिलेगा।
बिल्कुल दर्शकों, तो इन क्रियाओं को अगर आप घर बैठे भी करते हैं किसी योगाचार्य की देखरेख में तो निसंदेह आपको लाभ मिलता है। और अगर आप अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो संस्थान पर नंबर लगातार जो है वो आपके फ्लैश हो रहे हैं, आप स्क्रीन से जो नंबर आ रहे हैं उन पर बात कर सकते हैं, आयुर्वेदिक चिकित्सकों की सलाह ले सकते हैं। सलाह के लिए किसी प्रकार का शुल्क आपसे नहीं लिया जाता है। बंसल जी, मोटापे को लेकर लोग बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं और फिर अगर एक बार मोटापा बढ़ गया तो फिर वो बढ़ता चला जाता है, उसको कंट्रोल करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है।
नहीं नहीं, देखो क्या होता है, फिर धीरे धीरे क्या होता है, आदमी पानी पिएगा तो भी वेट बढ़ जाएगा। आदमी कई बार क्या होता है, मोटे आदमी सबसे कम खाते हैं, वो देखने में लगता है, वो कहते हैं, वो ध्यान रखते हैं कि मेरा वेट ना बढ़ जाए, वेट ना बढ़ जाए, तो औरों से कम खाते हैं। लेकिन क्या होता है, प्रक्रिया एकदम चेंज हो जाती है। जो हमारा थायराइड ग्लैंड है, भले ही थायराइड का रोग ना हो, लेकिन इसमें ये कार्य कम करने लग जाता है, फिर लीवर में चिकनाई जम जाती है, लीवर के काम कम हो जाते हैं, तो इसके कारण फिर वेट बढ़ता चला जाता है। तो इसलिए मैं तो कह रहा हूँ सफ़ेद पेठे का जो जूस हम बताते हैं वो बहुत ही बेनिफिट है। फिर हमारे आयुर्वेदिक डॉक्टरों ने बहुत अच्छी रिसर्च भी करी है। अब तो Ayurveda में बहुत अच्छी रिसर्च हो गई है, ज़रूरी नहीं है हमारे से ही और कहीं से भी किसी भी अच्छे योगाचार्य से आप सलाह लें और अपने वेट का जो मैनेजमेंट है, वेट मैनेजमेंट कोर्स होता है, उसे वेट मैनेजमेंट कोर्स कहते हैं दोस्तों। उसमें योग भी आ गया, प्राकृतिक चिकित्सा भी आ गई, Ayurveda भी आ गया, भोजन भी आ गया, डाइट भी आ गया। तो एक थाली योग होता है वो करें तो बहुत ही। इसमें गेहूं का, चने का, जौ का, ज्वार का, इसके आटे की रोटी खाएं, क्योंकि कई बार क्या होता है आटे की रोटी से मतलब गेहूं की रोटी से वेट बढ़ने लग जाता है। तो गेहूं, चना, जौ और ज्वार, इन चारों का आटा मिलवा कर थोड़ा पिसवा लें और थोड़ा सा भून लें, फिर इसकी रोटी खाएंगे तो आपको और ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। और साथ में जो हमने उपाय बताए, सफ़ेद पेठा खाना खाने के तुरंत बाद एक कप गर्म पानी पिए, उससे भी आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा।
बिल्कुल दर्शकों, शरीर के सभी हिस्सों में रक्त की एक अहम भूमिका होती है। शरीर के सभी हिस्सों में अगर रक्त ठीक तरीके से पहुंचता है तो निसंदेह जो आपके सभी अंग होते हैं वो सुचारू रूप से काम करते हैं। लेकिन अगर कहीं ना कहीं इसमें रुकावट आ जाती है, नसों में ब्लॉकेज आ जाती है, तो आपके शरीर के अंग ठीक तरीके से कार्य करना बंद कर देते हैं और अगर आप ध्यान नहीं देते हैं तो वही रोग बड़े हो जाते हैं और एक स्थिति ऐसी आती है कि उन रोगों, उन अंगों को कटाने की नौबत आ जाती है। तो ऐसी नौबत आए ही ना, यही प्रयास इस कार्यक्रम के माध्यम से रहता है कि आपके शरीर की पूरी तरह से शुद्ध शुद्धि हो सके, आपके शरीर में रक्त का संचार पूरी तरह से हो सके। नंबर आपकी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश होते हैं, बात करके आप सलाह ले सकते हैं। बंसल जी, शरीर के अंदर रक्त का संचार और रक्त का शुद्ध होना ये बेहद ज़रूरी है।
देखो, हम तो यही दिखाते हैं, लोगों को यही बताते हैं, आपको कोई बहुत बड़ा रोग नहीं है। ये रोग क्या होगा, आपकी खुद की कमी के कारण हो जाता है। जब आप नसों को नहीं खोल पाते हैं तो धीरे धीरे बीमारी बढ़ जाती है। हम तो यही दोस्तों आपको सलाह देते हैं, योग, प्राकृतिक चिकित्सा और Ayurveda के द्वारा आप कैसे अपनी नसों को खोलें। देखो, कई बार क्या होता है, रोग कोई बहुत ही छोटा सा होता है, धीरे धीरे वो फिर अपना ग्रोथ करता रहता है, बढ़ता रहता है। तो आपने क्या करना है, अगर आपको कहीं पे भी मान लो एड़ी में मामूली सा भी दर्द आ गया, आपने तुरंत अपने अच्छे योगाचार्य से या आयुर्वेदाचार्य से तुरंत सलाह लेनी चाहिए और उसका कोर्स लग के कर लेना चाहिए एकदम में, क्योंकि बीमारी फिर धीरे धीरे बढ़े, आपकी नसें ब्लॉक हो और ब्लॉक हो और ब्लॉक हो, फिर ऑपरेशन की नौबत ना आए। हम तो ये चाहें कि ऑपरेशन देखो तो कब होता है, जब बिल्कुल ही काम ख़त्म हो जाए। तो इसलिए मैं तो कह रहा हूँ वक्त रहते इलाज करें। और ये नसों कैसे ब्लॉक होती है, अब मैं खुद दिखाता हूँ आपको, एक बार फिर देखें ज़रा स्क्रीन पर आप देखें ये नसें धीरे धीरे कैसे डेड होती हैं। पहले ये देख लें, ये देखो, ये देखो, अब ये क्या होगा, अब नसें धीरे धीरे देखो कमज़ोर होती जा रही हैं, घुटनों में इनका दर्द है, हालत बुरी है, पैरों में देखो सूजन आ रही है कई जगह, तो ये देखो काला पैर, नीचे का काला पैर पड़ गया है। ये आ देखो चेंज मतलब कलर में कितना चेंज है, ऊपर के पैर में और नीचे के में कितना अंतर है। फिर ये वेरिकोज वेन्स हो जाती है, नसें रुक जाती हैं, या लीली नीली नसें पड़ जाती हैं, लाल निशान पड़ रहे हैं। फिर पैरों में भी देखो नीचे और भी ज़्यादा, क्योंकि खून जाता नहीं है, तो ये देखो अब ये क्या हाल हो रहा है, देख अब ये देख लो दोस्तों, आपको खुद आपके सामने है। मैं दूसरा भी पैर दिखा देता हूँ, इसमें बीमारी अभी कम ही है, कम है, लेकिन ये भी बढ़ती जा रही है। देखो ये पैर कितना साफ सुथरा पहले और उससे पहले वाले से तो, लेकिन इसमें भी बीमारी बढ़ गई है। फिर ये धीरे धीरे और ज़्यादा रोग हो जाता है, फिर ये बिल्कुल नसें रुक जाती हैं तो काला पड़ जाता है नीचे से। तब मैं तो कह रहा हूँ ये नौबत आपको कब आती है, जब बीमारी बढ़ जाए। फिर ये देखो, अब ये देखो पैर कैसा हो गया, आपसे पैर देखा भी नहीं जाएगा, सूजन आ जाएगी, पैर अपना खुद भद्दा लगेगा, आप अपने पैर को देखने में भी शर्मिंदगी महसूस करोगे। तो अब ये लेडीज़ कह रही मैं जीन्स पहन के घूमती थी, मैं तो बहुत सुंदर थी, मेरी इतनी पतली पतली टांगें थी, इतनी सुंदर टांगें थी मेरी, पूछो मत। अब देखो मेरी कैसी हो गई है, सूज गई है, मेरा हालत बुरी हो गई है, मैं कब ठीक हो जाऊंगी। फिर ये बीमारी लाइलाज हो जाती है, तो जिसका कोई इलाज ही ना हो दोस्तों। अब हम भी क्या करें क्या, मैं तो कह रहा हूँ वक्त रहते आप इलाज करें। अगर आपके ये पैर हो गए हैं तो इसमें भी फिर आपको बहुत अच्छी राहत मिलेगी। अगर आप लग के योग प्राकृतिक चिकित्सा Ayurveda का मतलब कोर्स करेंगे तो, क्योंकि हमारे जो डॉक्टर हैं Ayurveda में तो बहुत अच्छी रिसर्च होगी, बहुत ही अच्छी रिसर्च होगी। जो नसों का खोलने का कोर्स है वो Ayurveda में बहुत ही अच्छा है। मैं तो यही कहूँगा आप किसी भी अच्छे यो, यो Ayurveda आचार्य से सलाह लेकर अगर कोर्स करेंगे जो नसों का खोलने का, आपको बहुत ही बेनिफिट मिलेगा। मतलब कंडीशन आपकी ख़राब नहीं होगी, आप ऑपरेशन तक नहीं पहुंचेंगे। नहीं तो फिर धीरे धीरे ऑपरेशन आपने फिर एक दिन कराना ही पड़ता है। जब ज़्यादा कंडीशन ख़राब हो जाए तो फिर तो ऑपरेशन कराने में ही फ़ायदा रहता है। लेकिन वो नौबत आप क्यों आने दो, मैं तो यही चाहूँगा कि आप वक्त रहते इलाज करें। देखो जिस खेत में पानी नहीं जाएगा वो खेत सूख जाएगा। समझो एक खेत है पूरा, पाँच किले का एक खेत है, जहाँ तक पानी जाता रहेगा वहाँ तक फसल लहराती रहेगी। आप उसमें खाद डाल तो कुछ भी डालते रहो, अगर पानी प्रॉपर टाइम पर नहीं पहुँचेगा तो सूख जाएगा। आप कितनी खाद डालो, जहाँ पानी फिर कम जाएगा वहाँ कम उपज होगी, और बिल्कुल ही पानी जाना बंद हो जाएगा तो धीरे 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 वो पेड़ है ना बिल्कुल सूख जाएगा, लकड़ी हो जाएगा और फिर गिर जाएगा। फिर वहाँ पर दरारें भी आ जाएंगी, यानी फिर मिट्टी सी दिखने लग जाएगी। तो उस खेत को जैसे वो सूख जाता है, जैसे पानी जहाँ तक जाएगा वहाँ तक फसल लहराती रहेगी, ऐसे ही हमारे पैर हैं, खून है, जहाँ तक पैर खून जाता रहेगा आपके पैर भी सुंदर दिखते रहेंगे। जहाँ खून जाना बंद हो जाएगा उनमें तरह तरह के कालापन, नीला निशान, ये वो फिर आने लग जाएंगे। दोस्तों वही सिस्टम वही है। अगर आप पहले ही, मैं तो कह रहा हूँ अपने खेत, जैसे खेत में पूरी पा, पानी जहर लहराता रहेगा, खाद पड़ती रहेगी तो ठीक रहेगा, नहीं तो सूख जाएगा।
जी बिल्कुल दर्शकों, प्राकृतिक उपचार केवल चिकित्सा पद्धति नहीं है, ये जीवन की पद्धति है जिसके आधार पर आपके जीवन को बेहतर बनाने का प्रयास किया जाता है, रोग मुक्त बनाने का कोशिश की जाती है। अगर आप भी अपने जीवन को रोग मुक्त बनाना चाहते हैं, एक बेहतर जीवन पद्धति जीना चाहते हैं, तो निसंदेह आप संस्थान से जुड़ सकते हैं। संस्थान के जो नंबर है लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप संस्थान को विजिट भी कर सकते हैं।
आप यहाँ पर आकर आयुर्वेदिक डॉक्टर से बात कर सकते हैं, नाड़ी परीक्षण करा सकते हैं, साथ ही साथ प्राकृतिक उपचार के माध्यम से अपने रोगों में लाभ पा सकते हैं। फिलहाल आप सभी से इजाज़त लेना चाहेंगे, लेकिन जाने से पहले धन्यवाद देना चाहेंगे हम बंसल जी का। बंसल जी, कार्यक्रम में जुड़ने के लिए शुक्रिया।
नमस्कार जी, नमस्कार।
नमस्कार।